Welcome to my YouTube channel aryaandadityaclasses। दोस्तों आज के वीडियो के अंदर जो है मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स class 8th का प्रैक्टिस सेट पेपर नंबर 1, इसके अंदर हम इसके जो है वेरी शॉर्ट और शॉर्ट टाइप क्वेश्चन और जो है लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन हम करेंगे। इससे पहले वीडियोस में मैंने जो है इसके बोर्ड के पेपर्स वो कंप्लीट कर चुके हैं और एक्सरसाइज जो है इसमें मैं कंप्लीट कर चुका हूँ, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उसको देख सकते हैं। मैंने इजी वे में समझाया है आपको ताकि वीडियो के अंदर ही वो चीज़, पूरी चीज़ें याद हो जाएं। अब आप इन क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले, ले सकते हैं जिन क्वेश्चन को आज हम जो है इसके अंदर कवर करेंगे। बाकी इनको भी आप देख लिए होंगे। और इसके अंदर ये फिल इन द ब्लैंक्स ये दिए हुए हैं, इनको भी आप देख सकते हैं, इनको सब, सब मैंने समझाया हुआ है। और जो आज हम क्वेश्चन कवर करेंगे तो ये जो है वेरी शॉर्ट, इनको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इनको वन बाई वन जो है हम कवर करेंगे, जो आपके जो है बोर्ड एग्जाम के व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और बहुत इजी वे में मैं एक one by step by step जो है मैं इनको सिखाने की कोशिश करूँगा। चलिए क्वेश्चन ये देखिए, क्वेश्चन है the length of the rectangle land is 17/2 metre and breadth is 13/2 metre और find the perimeter of the land. तो पहले इससे रिलेटेड जो मैं कुछ चीज़ें आपको बता देना चाहता हूँ। ये रेक्टेंगल होता है, रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी होती है इसकी जो है, तो रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी ये होती है कि इसकी जो लेंथ होती है और ये ब्रेथ ये आपस में इक्वल होती हैं। तो ये लेंथ है, ये ब्रेथ है इसकी। अब यहाँ पर क्या है, फ्रैक्शन के फॉर्म में दिया हुआ है, तो लेंथ यहाँ पर ये पूरे क्वेश्चन इसमें दिए हुए हैं, समझाए हुए हैं, मैं, मैं आपको इजी वे में समझाने की कोशिश यहाँ पर कर रहा हूँ। तो जो लेंथ है, लेंथ दिया हुआ है इसमें देखिए 17/2 मीटर और उसके बाद जो ब्रेथ दिया हुआ है वो 13/2 मीटर है। इसके बाद हमें इसका जो है perimeter निकालने के लिए इसमें कहा गया है। अब perimeter निकालने के लिए क्वेश्चन आप देख सकते हैं, तो perimeter निकालने के लिए P इक्वल टू होता है, perimeter जो होता है 2 इंटू लेंथ प्लस ब्रेथ होता है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे कि perimeter आप जैसे रेक्टेंगल लैंड है तो 2 इंटू लेंथ प्लस ब्रेथ होता है, हमने 2 रख दिया, लेंथ जो थी ये लेंथ की जगह में हमने रख दिया और ब्रेथ की जगह में हमने ब्रेथ रख दिया। अब इसको हमें सॉल्व किस तरह से करना है ये हम देख लेते हैं। इसमें जैसे यहाँ पर 2 इंटू और 17/2 प्लस 13/2 गिवन है। अब यहाँ पे देखिए इसको क्या ले सकते हैं, अब जब दोनों के डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो इनको एक बार आप 2 लिख दीजिए और 17 प्लस 13।
देखिए क्या होगा, 17 और 13 आप जोड़ेंगे तो सेवन प्लस थ्री हो गया आपका 20 और ये हो गया थर्टी, थर्टी बाई टू। इसके बाद यदि मैं thirty by thirty by two को यदि मैं कट करूँगा, सिंप्लीफिकेशन करूँगा तो 15 आएगा। अब टू इंटू फिफ्टीन और फिफ्टीन टू जा होगा थर्टी। तो इस तरह से, और यहाँ पर जो है मीटर में पूरा दिया हुआ है तो आपका जो है थर्टी मीटर ये आंसर होगा। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि इसके अंदर जो है लेंथ हमें लिख लेना है, फिर ब्रेथ लिख लेना है, फिर perimeter of the rectangular length निकालना है। इसका फॉर्मूला होता है two into length plus breadth, और हमें यहाँ पे लेंथ की जगह लेंथ लिख देना है, ब्रेथ की जगह ब्रेथ लिख देना है। और उसके बाद हमने जो है जो है बाकी जो प्रोसेस है कैसे हमने इसको करना है ये मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया है। तो इसका जो है थर्टी मीटर इसका आंसर होता है। नेक्स्ट question देखते हैं। चलिए नेक्स्ट question है, solve the equation five x minus three equal to three x minus five है। अब इसके अंदर हमें एक्स की वैल्यू निकालनी होती है। देखिए इसको कैसे सॉल्व करते हैं। पहला तो आपने इस पर question लिख लिया, दूसरे स्टेप में आपने क्या करना है कि five x minus three bracket हमने इसको खोल दिया। तीसरे स्टेप में आप क्या करेंगे कि जो एक्स, तीसरे स्टेप के अंदर आप क्या करेंगे, जो लाइक टर्म्स हैं, कहने का मतलब यहाँ भी एक्स वेरिएबल है, यहाँ भी एक्स वेरिएबल है, तो इनको हम एक साइड पे ले जाएंगे। तो यहाँ पर जो ये मैं ऊपर लिख दिया, आपको यहाँ इसके सामने लिखना है ये कि ट्रांसपोज करना है थ्री एक्स को लेफ्ट हैंड साइड में। हमारा इधर वाले लेफ्ट हैंड साइड कहलाता है और ये राइट हैंड साइड कहलाता है। तो यहाँ पर फाइव एक्स है, थ्री एक्स को आप जब इधर ले जाएंगे तो जो प्लस का साइन होता है वो माइनस में चेंज हो जाता है, और यहाँ पर जो माइनस थ्री है उसको आप राइट साइड में ले जाएंगे तो ये माइनस थ्री प्लस हो जाएगा। तो ये चीज़ जो है यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि फाइव एक्स और थ्री एक्स प्लस का नंबर है तो इसको लेफ्ट साइड में तो माइनस हो जाएगा और ये माइनस का नंबर इसको राइट साइड में ले जाएंगे तो प्लस हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फाइव एक्स है तो फाइव, फाइव में आप जो है फाइव माइनस थ्री करेंगे तो टू आएगा और एक्स ऐसे का ऐसे ही लिख दिया जाता है। तो ये भी समझ में आ गया होगा आपको। उसके बाद एक माइनस फाइव प्लस थ्री है तो देखिए माइनस प्लस माइनस प्लस आपका जो है माइनस ही होगा और जो ग्रेटर नंबर होता है उसका साइन आता है, तो फाइव में थ्री माइनस करेंगे तो टू आएगा। इसके बाद जो दूसरा स्टेप हमें यहाँ पे जो दूसरी चीज़ ध्यान रखने वाली बातें हैं कि जैसे यहाँ पर जो है two x is equal to minus two है, तो यहाँ पर जब वेरिएबल और कोई नंबर होता है इसके बीच मल्टीप्लाई होता है और मल्टीप्लाई जो है जब इक्वल को दूसरी तरफ चला जाता है तो ये जब डिवाइड जो होता है तो मल्टीप्लाई में और जो मल्टीप्लाई होगा तो वो डिवाइड में कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ पर x is equal to minus two upon two और इसको आप सिंप्लीफाई करेंगे तो आपका आंसर यहाँ पर जो है माइनस का वन आएगा। तो ये आप देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको एक से दो बार आप देख लीजिए, समझ में आ जाएगा। मैं बार बार इसको नहीं बताऊंगा क्योंकि आपका समय बर्बाद होगा। तो आपने जो है इस इजी वे में जो मैंने तरीका समझाया है किस तरह से करते हैं, इसी तरह से कोई भी question आए आप इसको सॉल्व कर लेना है। चलिए नेक्स्ट question है, write a Pythagorean triplet triplet whose one number is twelve. तो जिसका एक नंबर जो है पर दिया गया है।
तो हमें ट्रिपलेट निकालने के लिए देखिए एक इसका जनरल फार्मूला होता है। तो इसके जो हमें टू एम की वैल्यू निकालनी होती है और एक हमें एम स्क्वायर माइनस वन की वैल्यू निकालनी है यहाँ पे और एम स्क्वायर प्लस वन की वैल्यू निकालनी है। अब यहाँ पर एक नंबर हमारा जो है गिवन है ट्वेल्व। अब इसी को हम आगे देखिए लेके चलेंगे। तो जब two m is equal to twelve है तो यहाँ पर वेरिएबल है और यहाँ पर नंबर है, तो आप m is equal to क्या करेंगे, ट्वेल्व अपॉन टू, इसको आप कट करेंगे तो आपका आंसर यहाँ पे m की वैल्यू सिक्स आ जाएगी। अब यहाँ पर m की वैल्यू सिक्स आ गई तो दूसरा नंबर जो ये है एम स्क्वायर माइनस ए, जो ये ट्रिपल एट है, इस पे आप इसकी वैल्यू रख दीजिए। तो एम स्क्वायर की जगह में आप सिक्स का स्क्वायर माइनस वन, तो सिक्स का स्क्वायर हो जाएगा थर्टी सिक्स और थर्टी सिक्स में वन माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा ये थर्टी फाइव। ये यहाँ पर देखिए गिवन है थर्टी फाइव, और यहाँ से हमने एक तो यहाँ पर टू एम से यहाँ पर एम की वैल्यू निकली। उसके बाद तीसरा है एम स्क्वायर प्लस वन। अब यहाँ पर सेम एम की वैल्यू में, अब इसके अंदर देखिए एम स्क्वायर प्लस वन है तो एम स्क्वायर में हम सिक्स का स्क्वायर लिख दिए और प्लस का हमने वन कर दिया। सिक्स सिक्स जा होता है थर्टी सिक्स और प्लस का हो गया वन, तो थर्टी सिक्स और वन करेंगे तो थर्टी सेवन आ जाएगा। तो इस तरह से हमने इसके तीन ट्रिपलेट हम जो निकाले, जो हमने पाइथागोरस ट्रिपलेट आर, एक तो हो गया नंबर वन में हमारा यहाँ पर देखिए एक तो ट्वेल्व हो गया, दूसरा हमारा जो हमने निकाला तो ये हमारा एक हो गया थर्टी फाइव, और तीसरा जो हमने निकाला है वो हो गया थर्टी सेवन। तो Pythagoras triplet are twelve, thirty five and thirty seven. तो इस तरह ट्रिपल एट कोई निकालने का यदि क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है ये जनरल फॉर्म करनी है, फिर एम की वैल्यू निकालना है और ये तीनों जो है इसमें इस फॉर्म में हमें लिख देना है, ट्रिपल एट उसका निकल आता है। और बाकी आपको लिखना पड़ेगा we can find the Pythagoras triplet by on putting m is equal to, जो एम की वैल्यू हो वो आपको लिख देना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आता है ये, तो इसको आपने प्रैक्टिस कर लेना है। मैंने आपको समझा दिया क्योंकि बुक तो सभी के पास है, बस उनके पास ये टाइम नहीं होता कि बार-बार आप वीडियोस देखें। इसके अंदर जो है मैक्सिमम आपके जो है एग्जाम के व्यू से मैंने ये बनाया है ताकि वे बच्चे जिनको नहीं समझ में आ रहा वो कवर कर जाएँ। Thank you for watching my channel aryaandadityaclasses। दोस्तों यदि आपको अच्छा लगा हो तो इसको मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए जो है हम नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। आपको प्लेलिस्ट के अंदर इसकी लिंक मिल जाएगी। ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं बना रहा हूँ ताकि बोरिंग ना हो, और आप आराम से जो है थोड़े थोड़े ब्रेक के बाद आप जो है बाकी क्वेश्चन भी आप इसमें कवर कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।